Welcome back friend, UBK INFOTECH में आपका स्वागत है। और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि javascript का जो फाइल है वो इंडेक्स HTML के साथ हम लोग कैसे लिंक कर सकते हैं, स्क्रिप्ट टैग में कैसे हम लोग javascript का Code लिख सकते हैं, इसको रन करा सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं।
और आ चुके हैं हम लोग कंप्यूटर स्क्रीन में, और आज हम लोग देखेंगे कि HTML का जो फाइल है उसके साथ javascript का फाइल कैसे हम लोग लिंक कर सकते हैं और हम लोग ब्राउज़र में javascript जो है ना कैसे रन कर सकते हैं। तो चलिए अभी जाते हैं वी एस Code में। ये जो HTML का फाइल है इसमें बहुत ही सिंपल है, इसमें मैंने बैकग्राउंड एक कलर दिया हुआ है और यहाँ पर लोगो है, बहुत सिंपल है। और इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और मैं आ चुका हूँ HTML file में, ये जो है हम लोग जो रन हो रहा है उसमें। और हम लोग क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर हम लोग दो तरीका से javascript का जो है ना रन कर सकते हैं HTML के साथ उसको अटैच करके। तो उसके लिए स्टार्ट करना पड़ेगा हम लोग को स्क्रिप्ट टैग से। यदि आप HTML में इनलाइन, अ, इंटरनल CSS लिख रहे हैं तो इसमें हम लोग को स्क्रिप्ट टैग लिखना पड़ेगा। मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप कर सकते हैं। आपको किसमें जा, जाना है, script tag and closing open करना है। इस स्क्रिप्ट टैग के अंदर में आप जो भी javascript का Code लिखते हैं वो बहुत ही अच्छा तरीके से रन करना स्टार्ट हो जाएगा। मैं एक काम करता हूँ, एक एग्जांपल के साथ लिखता हूँ। मैं लिख टाइप करता हूँ hello world, hello world, और जैसे ही टाइप करता हूँ, टाइप करने के बाद में जैसे ही इस Page को रीलोड करेंगे आप देखेंगे कि hello world यहाँ पर आ चुका है। तो म-, इसका मतलब क्या है कि javascript जो है, इस javascript टैग के अंदर में जो भी Code हम लोग javascript का Code लिखेंगे तो वो हम लोग का क्या है कि रन करना स्टार्ट हो जाएगा। यदि मैं स्क्रिप्ट को रिमूव कर देता हूँ तो आप देखेंगे कि इसका कलर जो है ना चेंज हो चुका है, और जब मैं रिफ्रेश करता हूँ तो कोई भी अलर्ट हम लोग को नहीं आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि आपको जो भी Code लिखना है इनलाइन इंटरनल, यदि आपको javascript का कोई लिखना, कुछ Code लिखना है HTML file में या PHP का फाइल हो तो आपको स्क्रिप्ट टैग में ही लिखना पड़ेगा, तभी उसको ब्राउज़र को, अ, javascript इंटरप्रीटर जो है उसको समझ में आएगा और उसको एग्जीक्यूट करेगा। ये तो एक वे है। उसमें और थोड़ा एक दो Code हम लोग लिखते हैं जो प्रीवियस वीडियो में हम लोग सेम Code हम लोग लिख रहे हैं। आपने प्रीवियस वीडियो यदि नहीं देखा है तो ज़रूर देख ले, और अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दे, और बेल आइकॉन, बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन करना ना भूले, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा आपको ज़रूर सबसे पहले मिल जाए। और मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ कि और दो के एक वेरिएबल में डिफाइन कर रहा हूँ। अगेन मैंने वेरिएबल के बारे में डिटेल्स में हम लोग पढ़ने वाले हैं, एक दो च-, वीडियोस आने वाला है जिसमें हम लोग कंप्लीट वेरिएबल के बारे में सेपरेट चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी के लिए मैं एक, एक वेरिएबल डिफाइन कर रहा हूँ जिसके लिए लिख, लिख रहा हूँ। यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ मैं लेट, और लेट के बाद में लिखना होगा, हम लोग कुछ भी वेरिएबल का नाम दे सकते हैं, जैसे कि मैं नाम दे रहा हूँ एज, ठीक है, और एज इक्वल टू मैं, अ, टाइप कर रहा हूँ 28, और टाइप करने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ कि कंसोल और मैं यहाँ पर यदि मैं रिफ्रेश करता हूँ, मतलब यहाँ पर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखेंगे कोई अलर्ट नहीं आ रहा है। और अगेन यदि हम लोग इंस्पेक्ट करते हैं तो आप देखेंगे कि कंसोल में, कंसोल में भी हम लोग को कुछ भी नहीं मिल रहा है। इसका मतलब क्या है कि java script को ना समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करना है। हम लोग ने अभी तक कोई भी कमांड ऐसा लिखना, लिखा नहीं है जिससे वो कंसोल में प्रिंट कराएगा, ठीक है। इसीलिए आप देखेंगे कि कंसोल में ना आपको कुछ भी यहाँ पर ब्लैंक आ रहा होगा, ब्लैंक शो कर रहा है, क्योंकि आपने अभी तक हम लोग ने कोई कमांड नहीं दिया है। बट हम लोग आपने देखा होगा कि यहाँ पर यदि हम लोग डायरेक्ट टाइप करते हैं कुछ भी अलर्ट या टाइप करते थे, मतलब यदि मैं लिखता हूँ कुछ भी आ, एक वेरिएबल डिफाइन करते कुछ भी, या तो मैं डायरेक्ट यदि twenty fifty two plus twenty plus ten कर रहा हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे कि डायरेक्ट शो कर रहा है, हम लोग कुछ भी कंसोल में नहीं लिख रहे, क्योंकि ये जो कंसोल है ना डेवलपर कंसोल ने बनाया है स्पेशली डेवलपर के लिए, जहाँ पर कुछ Code को रन कर सके, यहाँ पर हम लोग को कुछ कमांड नहीं देना पड़ता है। बट आप यदि H T M L programming, sorry JavaScript में programming कर रहे हैं तो आपको को प्रिंट करना है कंसोल में, तो उसके लिए स्पेशल एक कमांड है कंसोल डॉट लॉग, वो आपको प्रिंट करना इंपॉर्टेंट है, तभी जाके आपको लॉग में शो करेगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको साथ साथ में ना साइड बाय साइड में हम लोग दोनों को ओपन कर लेते हैं ताकि आ, हम लोग को साथ में दोनों विजुअल हो और सही से समझ में आए, ठीक है। और मैं इसका जो है इसको रिमूव कर देता हूँ और थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर लेते हैं। और मैंने क्या किया, साइड बाय साइड दोनों को हाफ हाफ स्क्रीन में रख लिया हूँ ताकि हम लोग जो भी Code करेंगे ना बार बार जाके हम लोग स्विच ना करना पड़े। और हम लोग को यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर शो नहीं कर रहा था, अगेन मैंने बोला इसको इसके बारे में। और अभी हम लोग क्या कर रहे हैं कि हम लोग को टाइप करना है console dot log, console dot log. और मैं यदि यहाँ पर पास करता हूँ, स्पेलिंग थोड़ा एज जो है वो कैपिटल नहीं लिखना चाहिए स्टैंडर्ड के, java script के स्टैंडर्ड के हिसाब से। और मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ I am, और इसके साथ कॉन्केटिनेट करना है, कर रहा हूँ एज एंड ईयर्स, एंड इसके साथ अगेन हम लोग को कॉन्केटिनेट करना पड़ेगा। और एक मैं आपको ऑप्शन दिखाऊंगा कि कैसे हम लोग ये कॉन्केटिनेट नहीं करके भी हम लोग काम कर सकते हैं। और ईयर्स ओल्ड एंड यदि मैं इसको रन करता हूँ अभी, ठीक है, रन करने के लिए रिफ्रेश करता हूँ और आप देखेंगे कि कंसोल में I am twenty year eight years old जो है वो शो कर रहा कर रहा है, ठीक है। यदि मैं कंसोल नहीं करूँगा तो अगेन ये शो करना बंद कर देगा। और अभी हम लोग और एक दो कंडीशन लगाते हैं और यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि इफ़ मैं यहाँ पर कंडीशन लगाता हूँ if age equal to equal to twenty eight, then मैं क्या कर रहा हूँ कि कंसोल डॉट लॉग में मैं शो कर रहा हूँ कुछ भी यस, यस I am, और अगेन इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप देखेंगे कि जावा स्क्रिप्ट का जो Code है वो ब्राउज़र में रन करना स्टार्ट हो चुका है। ये एक वे है इंटरनल जावा स्क्रिप्ट लिखने का। फर्स्ट बेस्ट वे है कि आप एक अलग से फाइल क्रिएट करें और उसमें जावा स्क्रिप्ट का जो Code है उसको रन करें। तो हम लोग देखते हैं कि इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि ये जो Code है ना, दो टू लाइन्स ऑफ Code है, इसको रिमूव करता हूँ। स्क्रिप्ट टैग अगर मेरा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, और मैं जाता हूँ यहाँ पर, और मैं यहाँ पर ना एक कस्टम, जो भी नाम आपको अच्छा लगे, सूटेबल लगे फाइल के अकॉर्डिंग, जिसमें काम कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग, तो आप उसका कुछ भी नाम दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर नाम दे रहा हूँ कस्टम डॉट जे एस, और कस्टम, कस्टम डॉट जे एस इसका नाम दे रहा हूँ। और मैं यहाँ पर कस्टम डॉट जे एस नाम देने के बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि ये जो Code है ना मैं पेस्ट कर दूँगा। इसका रिक्वायरमेंट नहीं है मुझे क्योंकि स्पेस बहुत ज़्यादा ले रहा है। और अभी मैं इसको ना रिलोड करता हूँ। रिलोड करने से क्या हो रहा है कि कंसोल में देखेंगे कि कुछ भी ना आपको आ, नहीं शो कर रहा है। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हम लोग ने अभी तक ये जो एक्सटर्नल जो फाइल है इसका लिंक ना हम लोग HTML के साथ नहीं किए हैं, इसके कारण से शो नहीं कर रहा है। तो अभी देखते हैं कि इसको हम लोग लिंक कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग को बहुत सिंपल एक क्या करना है कि स्क्रिप्ट लिखना है, script N S R C. S R C जो क्या करता है कि इसके साथ ना लिंक करता है, इसका पाथ देना पड़ता है इस एस आर सी में। जो भी आप जावा स्क्रिप्ट का जो भी फाइल आप इसके साथ ऐड करना चाहते हैं यहाँ पर आपको देना पड़ेगा। तो हम लोग लिखेंगे कस्टम, और कस्टम डॉट जी एस आ चुका है ऑटोमेटिक, और मैं इसको लिंक कर चुका हूँ। अभी हम लोग इसको अगेन रिफ्रेश करते हैं और आप देखिए दोस्तों यहाँ पर yes I am twenty year old का जो मैसेज है जो भी प्रिंट करना चाहते हैं ये, ये आ चुका है। मतलब क्या है कि जो कस्टम फाइल जो है हम लोग ने एक्सटर्नल जो फाइल ऐड किया था यहाँ पर, ये फाइल इसके साथ लिंक हो चुका है। और आप इसमें कोई भी Code अभी जावा स्क्रिप्ट पे जो भी Code लिखना है आप लिख सकते हैं आराम से, और बहुत ही तरीका से स्टैंडर्ड तरीका से आप लिख सकते हैं। होप फ्रेंड आपको ये वीडियो काम का लगा होगा। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं बोलूँगा सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि हम लोग एक से एक जो जावा स्क्रिप्ट का जो Code है वो हम लोग tutorial लेके आ रहे हैं, और भी React Native, Angular JS, Android native और बहुत सारा tutorial हम लोग इस चैनल में लेके आने वाले हैं। आप ए टू जेड इसमें टेक्नोलॉजी सीख सकते हैं।
होप फ्रेंड आपको ये वीडियो काम का लगा होगा। आपने बहुत कुछ सीखा है कि HTML को कैसे, HTML जो फाइल है उसमें कैसे जावा स्क्रिप्ट का फाइल को लिंक करते हैं और उसमें Code कैसे लिखते हैं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस, इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। इस जो सीरीज़ है जावा स्क्रिप्ट में, इस, इसमें आप सब कुछ कंप्लीट सीखेंगे javascript from beginners level to expert level तक। तो आ, तब तक के लिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में। Thank you for watching, keep learning, keep growing.